तो नमस्कार। तो आप लोग कैसे होंगे? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो आपका दिन शुभ हो। तो हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। तो मैं आज बताने वाला हूँ आप लोगों को सत्ताईस पैंसठ three track विंडो कैसे फिटिंग होता है। शुरू से अंत तक बताएँगे। तो आप ध्यान से देखते रहिए किस तरह फिटिंग होता है, शटर फिटिंग होता है, interlock fitting होता है और interlock Patti कैसे फिटिंग होता है और लॉक कैसे फिटिंग होता है और शटर किस तरह ग्लास में टाइट करते हैं और ट्रैक कैसे फिटिंग करते हैं, ये सब करके बताने वाले हैं। तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। तो ध्यान से हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करें। चलिए तो अब साइड पे ले चलते हैं, हम आपको सब video दिखाते हैं।
हेलो दोस्तों तो अभी ये देखिए, अभी दुकान पे आ गए हैं, कटिंग कर रहे हैं, किस तरह कटिंग करके ये सत्ताईस पैंसठ का domal है, इसको कटिंग कर लिया है। ये देखिए तो ये कलर में जाएगा, वाइट पाउडर कोटिंग ग्लोसी करके आएगा, वाइट कलर में ये कोटिंग होएगा। और ये ट्रैक है, ट्रैक भी कलर में होएगा। तो सत्ताईस पैंसठ का domal ट्रैक है, तो ये ट्रैक कलर से आ गया है और हैंडल भी कलर से आ गया है। अभी कांच में रबड़ चढ़ा रहे हैं, रबड़ चढ़ाने के बाद साइड में top bottom top bottom tight करेंगे। टॉप बॉटम टाइट करने के बाद ऊपर का हैंडल लॉक वाला टाइट करेंगे, फिर इसके बाद interlock साइड टाइट करेंगे। तो ये video में बने रहिए और लाइक सब्सक्राइब करते रहिए, शेयर भी करिए। तो आप देखते रहेंगे ध्यान से तो आपको समझ में आ जाएगा ये window fitting किस तरह होता है। अभी शटर फिटिंग बता रहे हैं, फिर window fitting बताएंगे, सब बताएंगे, interlock fitting और लॉक फिटिंग पूरी तरह से आप इस video में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो अंत तक बने रहिए, video से जाइए मत, स्किप करके ना देखिए कृपया। तो इस तरह से हैंडल अब ज्वाइंट कर लिए हैं, अब इसको पलटी मारेंगे, पहले ड्रिलिंग कर लेंगे वो एंगल में फंसा के इसमें एंगल बांधते हैं। एंगल बांधने से वो ग्रू में डाल के उसको इस साइड से उस साइड से टाइट करते हैं और एक एंगल में चार स्क्रू लगता है। चारों स्क्रू टाइट करने के बाद इसको अभी पलटी मार के उधर भी एंगल बांधा हुआ, अभी इसको रबड़ चढ़ाएंगे, ग्लास पे रबड़ चढ़ा लेंगे। चढ़ाने के बाद चढ़ाने के बाद उस पर हैंडल डालेंगे और टाइट कर देंगे और इसके बाद उसमें एंगल में स्क्रू मारेंगे और उसमें कोनिया फंसाएँगे। अभी कातरे में कटिंग कर लेंगे रबड़ को बराबर, ताकि कातरा बराबर बैठे, फिनिशिंग बैठना चाहिए, कातरा में गैप आना नहीं चाहिए। और इसमें कोनिया फंसाएँगे किस तरह भी चेकिंग कर लेंगे, फिर कोनिया उठा के कोनिया फंसाएँगे। एक में चार कोनिया लगता है, चार कोनिया लगता है और नीचे चार कोनिया लगेगा, ऊपर चार कोनिया लगेगा, दो कोनिया इस साइड, दो कोनिया वो साइड लगेगा। उसको बराबर लेके उसको ठोक के बैठा लेंगे और कातरा बराबर बैठ जाएगा। इस तरह ठोकेंगे, कातरा बराबर बैठ जाएगा, फिर रबड़ को बैठा लेंगे बराबर। यहाँ से वहाँ तक पूरा माथ से माथ ले रबड़ बैठाएँगे और फिनिशिंग कर लेंगे। फिर इसके बाद जब फिनिशिंग हो जाएगा, कातरा फिनिशिंग हो जाएगा, लेवल हो जाएगा, तो फिर उसको ड्रिल से उठा के स्क्रू मारते हैं। और इसको स्क्रू मार के देखिए एंगल कैसे बांधा हुआ है, आपको दिखा रहे हैं। ऐसा स्क्रू मारा हुआ है तो इसको उस तरफ़ फंसाते हैं। अभी शटर बन चुका है, गाड़ी में गाड़ी में लोड हो चुकी है। अभी हम लोग साइड पे जाएँगे फिटिंग करने के लिए, वो भी दिखाएँगे आपको। तो video में अंत तक बने रहिए, स्किप करके मत देखिए कृपया, आप ध्यान से देखिए। अभी यहाँ साइड पे पहुँच चुके हैं, वहाँ पे अभी माल उतारेंगे। माल उतारने के बाद फिटिंग करेंगे, वो भी आपको दिखाएँगे। तो ये ट्रैक उतार रहे हैं, ट्रैक उतारने के बाद फिर शटर उतारेंगे। शटर उतारने के बाद ये शटर उतार रहे हैं, शटर लेके जाएँगे, फिटिंग करेंगे। तो अभी शटर फिट करेंगे तो भी दिखाएँगे आपको। गाड़ी से माल उतर चुका है और गाड़ी से माल उतर चुका है। अभी ट्रैक में एंगल बांधेंगे तो एंगल किस तरह बांधते हैं आपको एकदम परफेक्ट तरीके से सिखाएँगे। आप ध्यान से देखते रहिए किस तरह एंगल बांधते हैं, ट्रैक में एंगल कैसे बांधते हैं। ट्रैक में जो एंगल बांधते हैं वो 160 अंदर बांधते हैं। देखिए 160 इससे अंदर बांधते हैं कातरे के साइज से। और फिर उसके बाद मार्किंग करेंगे, पेंसिल से मार्किंग करने के बाद पेंसिल से मार्किंग करेंगे, तीन होल रहता है, तीनों में मार्किंग करेंगे। फिर उसको मार्किंग पे ठीक सात चौंसठ पाना बाँध के उसको ड्रिलिंग करेंगे और तीनों ड्रिलिंग करने के बाद उसको लगाएँगे। फिर स्क्रू से उसको ड्रिल मशीन से टाइट कर देंगे। तो ये आसानी से ट्रैक का आप 160 अंदर ट्रैक से एंगल लगा देंगे। तो इस तरह से चारों तरफ एंगल बांधेंगे, चारों तरफ ट्रैक के एंगल बांधेंगे। फिर इसके बाद एंगल बांधने के बाद आपको आसानी से ट्रैक बना सकते हैं। तो ये चारों तरफ़ ट्रैक एंगल में बन गया है। अभी इसको ज्वाइंट मार रहे हैं एल में। वो एंगल में फंसा के कातरे में मिला के किस तरह से ज्वाइंट किया जाता है कातरा और ट्रैक फिटिंग किस तरह किया जाता है। three track सत्ताईस पैंसठ डोमाल का ट्रैक है। ये किस तरह कातरे में बना के फ्रेम, अभी एल में फ्रेम बन गया है और फिर उस साइड में फ्रेम बना के एल में जोड़ेंगे और जोड़ने के बाद उसको ड्रिलिंग करेंगे। वो एंगल है जो इधर से टाइट करेंगे तो एंगल में खींच के कातरा में परफेक्ट मिला देता है और खुलता नहीं है। तो इस तरह से आप ट्रैक को फिटिंग कर लेंगे। ट्रैक फिटिंग करने के बाद उसको पलटी मार के नीचे वाले ट्रैक में फिट करेंगे। इस तरह से ट्रैक में किस तरह फिटिंग कर रहे हैं, ध्यान से देखते रहिए, video में बने रहिए। देखिए ट्रैक में डाल रहे हैं कातरे में, कातरा मिला के एंगल में डालते हैं, एंगल खांचे में डाल के फिर कातरा मिला के उसको ड्रिलिंग करेंगे। ड्रिलिंग करने के बाद आसानी से ये ट्रैक का फ्रेम बन जाएगा और शटर बाहर भीतर नहीं जाएगा। तब ये चारों तरफ़ फ्रेम बन जाता है। ये ट्रैक का कातरे में कटिंग होता है कभी भी, डोमाल का सत्ताईस पैंसठ का कातरे में कटिंग किया जाता है। और ये फ्रेम बन चुका है, अब जगह पे फिट करेंगे ले जाके। तो इसको अभी जगह पर ले जा रहे हैं। देखिए इसको यहाँ पे फिट करके दिखाएँगे आपको किस तरह फिटिंग में। video में बने रहिए और इंटरेस्टिंग video है, आप ध्यान से देखते रहिए किस तरह से ये फिटिंग होता है। और ये होल दिख रहा है, उसमें सब ड्रिलिंग होएगा ड्रिल मशीन से और उसके अंदर बटन आएगी, वो भी बटन कैसे डालते हैं वो भी दिखाएँगे। ध्यान से देखते रहिए। अब इसको फिटिंग कर रहे हैं और ड्रिल मार देंगे, थोड़ी सी मार के इसको टाइट कर देंगे। ये फ्रेम फिटिंग कर देंगे चारों तरफ स्क्रू मार मार के। तो ये फ्रेम फिट हो चुका है। और फ्रेम फिटिंग करने के बाद शटर डालेंगे, ऊपर पाइप का माप लेंगे, ऊपर पाइप डाल देंगे एक और इसको फिनिशिंग कर लेंगे। और फिनिशिंग करने के बाद पाइप कटिंग करके पाइप अभी ड्रिलिंग कर रहे हैं, उसको ड्रिलिंग कर लेंगे ताकि पाइप अभी शटर डाल दिए। शटर डालने के बाद आपको एक शटर डाल दिए, अभी दूसरा शटर आएगा, दूसरा शटर डालेंगे। आप ध्यान से देखते रहिए तीनों शटर किस तरह डलाता है। ये शटर फोल्डिंग होता है, ये फोल्डिंग नीचे रखेंगे और ऊपर डालेंगे। पहले सबसे पहले ऊपर डालते हैं, फिर नीचे डालते हैं और बैरिंग उसके ऊपर डालते हैं ताकि ट्रैक के ऊपर आसानी से घूमने लगता है। देखिए किस तरह फिटिंग हुआ।
फिटिंग हो चुका है, दूसरा शटर डाला गया। अब इसको बराबर सेटिंग करके देख लेंगे। अभी थोड़ा सा आउट दिख रहा है तो उसको एक साइड से थोड़ा सा लकड़ी लगा के ठोकेंगे तो वो भी वन एट जितना, एक सौ जितना आउट है तो वो भी सीधा हो जाएगा। और इसको गैप से कातरा भर लेंगे ताकि गैप थोड़ा भी दिखे ना। इस तरह से सिलिकॉन से भरते हैं गैप और जितना गैप है वो सब सिलिकॉन से भरा जाएगा। और ये शटर आ गया तीसरा भी और ऊपर डालेंगे पहले, फिर नीचे डालेंगे। किस तरह शटर डालते हैं तीसरा शटर भी ध्यान से देखिए। इस तरह से window fitting होता है। आप window fitting करना डोमाल आज सीख जाएँगे। इस तरह से डोमाल शटर डाल दिए, अभी आसानी से वो चलाएँगे। अभी चल रही है शटर, तीनों शटर एक बार चेक कर लेंगे। फिर इसके बाद तीनों शटर बराबर है। अभी इसके बाद लॉक लगाएँगे, interlock Patti लगाएँगे, आपको वो भी दिखाएँगे, लॉक फिटिंग करना सिखाएँगे। और एक गैप जिधर इधर है वो सब गैप भरेंगे और लॉक फिटिंग, लॉक लगा के तरफ पुश करेंगे, फटाक से फिटिंग हो जाएगा। ये फिटिंग हो चुका है लॉक। अब इसको कुंडी उसका एलंकी से टाइट कर देंगे और ये पुश कर रहे हैं, बराबर जा नहीं रहा है तो उसको फाइल से थोड़ा घसेंगे। अब देखिए फाइल से घसने के बाद उसको पुशिंग कर देंगे तो फटाक से लॉक बैठ जाएगा। इस तरह से पुश कर देते हैं तो अंदर चला जाता है, लॉक बैठ गया है। अब इसका कुंडी लगा के उसको एलंकी से टाइट कर देंगे और एलंकी से टाइट करने के बाद उसको मार्किंग करेंगे कुंडी का खांचा। कुंडी का खांचा मार्किंग करने के बाद आसानी से आपको लॉक होएगा, वो आपको दिखाएंगे किस तरह लॉक होता है। अभी एलंकी से टाइट कर रहे हैं और टाइट हो चुका है। अभी इस पेंसिल से मार्किंग करेंगे। मार्किंग करने के बाद उसका खांचा मारेंगे। खांचा मारने के बाद पंचिंग मार मार के पंचिंग मारेंगे। वो जो मार्किंग मारे हैं उसके अंदर पंचिंग मारेंगे और डोमाल का धारी रहता है, धारी के ऊपर पंचिंग मारते हैं। देखिए किस तरह पंचिंग मारे हैं ताकि ड्रिल मशीन मारे तो इधर उधर भागना नहीं चाहिए। तो अभी ड्रिलिंग कर देंगे सब, हर एक जितना पंचिंग की है सबको ड्रिलिंग करेंगे। ड्रिलिंग करने के बाद उसको थ्री एट से ड्रिलिंग करेंगे, थ्री एट के पाना से। फिर ड्रिलिंग करने के बाद वन फोर के पाना से ड्रिलिंग करने के बाद उसमें कुंडी डाल के टाइट करेंगे। तो ये ड्रिलिंग हो चुका है।
अभी वन फोर का पाना लगा के ड्रिलिंग कर रहे हैं। वन फोर का डालने के बाद उसको थोड़ा सा नीचे ऊपर करके फिनिशिंग करते हैं और एक खांचा बन के तैयार हो जाता है। तो खांचे के अंदर वो कुंडी जाती है, कांटे के अंदर कुंडी जाएगी, फिर उसके बाद उसको ड्रिलिंग कर देंगे। ड्रिलिंग करने के बाद उसको लॉक लगाएँगे तो लॉक आसानी से बढ़ जाएगा। अभी लॉक बढ़ जाएगा, ऊपर टाइट करते हैं, इसमें भी तीन स्क्रू टाइट होता है। अब ये लॉक हो गया, तो एक लॉक हो गया, अभी दूसरा लॉक भी बन जाएगा। इस तरह से video में बने रहिए। आपको interlock पट्टी अभी दिखाएंगे किस तरह fitting होता है। ध्यान से देखते रहेंगे तो आपको समझ में आएगा किस तरह interlock fitting होता है। अभी ये शटर का लॉक fitting हो चुका है। 27x65 domal का लॉक भी सीख गए आप लोग, और कातरे में भी सिलिकॉन भर लेंगे। और ये interlock पट्टी है जो दिखाई दे रही है, interlock पट्टी है, इसको भी अभी fitting करके दिखाएंगे। इस तरह देखिए interlock पट्टी लगाएंगे, ऊपर से लगाएंगे और हाथ से ठोकेंगे, फट करके बैठ जाएगा। फिर ड्रिल से टाइट कर देंगे तो टाइट हो जाएगा। इस तरह से टाइट किया जाता है। अब interlock पट्टी उसको ठोक देंगे, बैठ जाएगा। ठोकने के बाद आसानी से बैठ जाता है। अभी बैठ चुका है, एक interlock पट्टी बैठ गया है। इस तरह से सब में interlock पट्टी लगाएंगे। केवल लॉक लॉक जिधर है लेफ्ट और राइट का, उसमें नहीं लगता है interlock पट्टी। तो ये अभी interlock पट्टी दूसरे में बैठा रहे हैं, दूसरा interlock पट्टी बैठ जाएगा। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। ध्यान से अब इसको ड्रिलिंग कर लेंगे और इसका जो भी गैप है वो गैप भरेंगे। फिर इसके बाद फिनिशिंग किस तरह करते हैं वो ध्यान से देखते रहिए। आपको video में बने रहिए, जाइए मत, आपको समझ में आ जाएगा। ये विंडो बन के तैयार है। अब interlock पट्टी लगा रहे हैं। आपको गैप पे पूरा सिलिकॉन से भर देंगे ताकि वो गैप दिखे ना। आसानी से गैप बंद हो चुका है, चारों तरफ का गैप बंद हो गया है। अभी लॉक लगा के इस तरह चेक कर लेंगे एक बार, बराबर लॉक लग रहा है कि नहीं। फिर इसके बाद ये साइड भी गैप है उसको भी भर लेंगे और ये बटन लगा देंगे। जिधर होल था उधर बटन लगता है, फाइव सिक्सटीन से होल मार के उसका बटन रहता है domal का, वो लॉक लगा देते हैं। और ये फाइनली अभी चेक कर रहे हैं लॉक बराबर लग रहा है कि नहीं। तो फाइनली विंडो बन चुका है। तो ध्यान से आपका ये देखिए 27x65 का विंडो बन के तैयार है। और आप इस तरह से सत्ताईस विंडो, सत्ताईस पैंसठ डोमाल विंडो बना सकते हैं। तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें और शेयर करें और स्किप करके नहीं देखें, बीच बीच में रुक रुक के नहीं देखें, भगा के नहीं देखें, अच्छे से देखते रहिए तो आपको और सारा video बना के मैं आप लोग को सिखाऊंगा कि किस तरह बनती है। तो।